थालो फ्रेंड्स माकिरा से इसरमें आप सब का स्वागत है दोस्तों मैंगो का सीजन है गर्मियों का सीजन है और इस टाइम में आम की बहुत सारी डेसिपीज हम लोग घर पे ट्राइ करते हैं आइस्क्रीम हो जैम हो और उनी में से एक बहुत ही पॉपलर रेसिपी है मैंगो केक मैंगो केक बहुत ही डिलिशियस लगता है सभी को बच्चो बड़ो सभी को बहुत ही पसंद आता है जब हम इस रेसिपी को फॉलो करके बनाते तो बहुत ही सौफ्ट सा मैंगो केक बनकर तयार होता है दोस्तों हम इस रेसिपी में किसी भी तरह के एसेंस क्या कलर का किये हैं फ्रोस्टिंग किये हैं लेकिन आप इसके बगार आइसिंग के भी इंज्वाय कर सकते हैं और इसे हम माइक्रोवेब में किये हैं लेकिन अगर आप चाहें अगर आपके घर में माइक्रोवेब नहीं है तो आप इसे कडाई में या फिर कुकर में या फिर इडली के स् अगर आप मेरे रवा मैंगो केक की रेस्पी आप देखे होंगे तो हम उसमें इडली स्ट्राइंड में ही बनाए हैं उसकेक को और बहुत ही अच्छा बनकर तेयार होता है तो यह आपकी अपनी च्वाइस है आप जिस पर भी बनाना चाहें तो दोस्तो रेस्पी में कुछ भी अच्छा लगे वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे कुछ भी हल्फुल लगे तो प्लीज लाइक शो और कमेंट करें चानल को सब्सक्राइब करके बैल आकन भी ज़रूर से प्रेस कर लेजेगा चली बनाना शुरू करते हैं मैंगो केक कि अच्छी विप है या इन कुप्स को सीधा हम इस मिक्सी के जार में डाल देते हैं क्योंकि हमें इसे ड्राइंड करके और इसका पल्प तयार करना है सब्सक्राइब कर लेंगे तो दोस्तों यह पूरी मैंगो प्यूरी तयार कर लिए हैं और अब इसे हमें ग्लेज इसका हमें तयार करना है इसके लिए इस प्यूरी को हम इस पैन में ट्रांसफर कर लेते हैं और धीमी आज पर चीनी के साथ इसे हमें पकाना है यहां पर हम हाफ कप चीनी का यूज किये हैं यह देखिए यह हाफ कप का मिजरमेंट है 100 ml का है यह चार ओंस का इससे हम हाफ कप चीनी लिये हैं तो इससे थोड़ी से शाइनिंग आ जाएगी 5-6 मिनट के करीब बस लगते हैं इसे पकाने में दोस्तों हमारा यह जो मैंगो ग्लेज है वो तयार हो चुका है इसे बहुत जादा देर तक नहीं पकाना है बस 5-6 मिनट पकाना है हलकी सी शाइन आ जाए ज्यादा देर तक पका देंगे तो यह चाचनी की तरह कड़क हो है यह हमारा केक्टिन है और इसमें अच्छे से ओयल लगा लेंगे ठोड़ा सा मैदा डस्ट कर लेंगे तारो तरफ इस तरह से बटर पेपर अगर हम न भी लगाए तो भी आराम से केक जो वो निकल जाता है हमारा तो यह हमारा केक्टिन तयार हो गया अब दूसरी तयार ही माइक्रोवेव को हम कन्वेक्शन मोड पे केक को बेक करेंगे तो उसे हम प्री हीट होने के लिए रखेंगे अगर आपके बास माइक्रोवेव नहीं है तो आप अगर कडाई या को कर में बनाना चाहते हैं तो उसे इसी समय प्री हीट होने के लिए रख दें थोड़े से ब लिक्सिंग बोल लिए हैं और इसमें पिसीवी चीनी हाफ कप हाफ कप वेज़िटेबल ऑईल दोस्तों इसकी जगह आप मक्खन भी ले सकते हैं पिगला हुआ लेकिन मेरा पर्सनल यह एक्सपीरियंस है कि ऑईल के साथ ज्यादा अच्छा बनता है हार्ड नहीं होता बिल्कुल सॉप्ट और स्पॉंजी बना रहता है अगर आप फ्रेज में भी रख देते हैं केक को तो अच्छा केक रहता है और जो मक्खन वाला रहता हो थोड़ा से हार्ड हो जाता है तो इसमें हम डाल रहे हैं कुछ बूंदे वनीला एसेंस की तीन चौथाई कप दूद्ध यह हाफ कप और यह क्वाटर कप अगर ज़रूरत लगेगी तो हम बाद में थोड़ा दूद और दाल लेंगे और अब इसे हमें थोड़ी देर फेटना है पांसाथ मिनट जब तक यह चीनी दूद्ध और तेल जो है सब कुछ एक सार नहों जाये एक ही डारेक्शन में फेटिएगा तो इसी मिक्षर में हम यह देखें दो खाने के चमज भरके हम दही लिए हैं इसे भी ड पांस मिनट के करीब हो चुके हैं तो इसे इसमें अब हम जो ड्राइ इंग्रीडेंस हैं यानि की मैदा और बेकिंग पाउडर इसे चान के डालेंगे एक कप और ये हाफ कप और एड़ स्पून टी स्पून ये वन टी स्पून और ये हाफ बेकिंग पाउडर चान लेते हैं थोड़ा सा मिक्स करेंगे से बहुत ज्यादा अब हमें इसे फेटना नहीं है अगर हम बहुत ज्यादा फेटेंगे तो फिर केक हमारा जो है वो बैठ जाएगा ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो थोड़ा दूध हम और डालेंगे करेंगे तो इसकी तो इसमें हम चार चम्मच ये जो मैंगो का जो पल्प ये बनाए थे चीनी के साथ चार चम्मच ये डाल देते हैं चार पांच चम्मच एक बार और थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे आम का ये जो प्यूरी है उसे डालकर एक बार अच्छे से मिक्स करके बस इस केक टिन में अब हम सीधा इसको पोर करेंगे बिना देरी किये तो ये सीधा इस केक टिन में पारा बैटर केक्टिन के अंदर अब इससे हम दो तीन बार टाप कर लेंगे ताकि अगर कोई एर बबल हो तो वो निकल जाए और सीधा ये जो प्री हीटेड ओवन था हमारा उसमें ये जाएगा 180 डिग्री पर प्री हीट करके रखे हैं उसमें ये 25 से 30 विनिट के लिए हम ब और कवर करके ही धीमी आज पर बिल्कुल टाइम जादा लगता है लगवग 40-50 मिनट लग सकते हैं इसे पकने के लिए और माइक्रोविब में थोड़ा सा कम समय लगता है लगवग 30 मिनट लगेंगे तो ध्यान रखेंगे इसका जो ग्यास केट होता है कुकर का वो निकाल क से आप इसे बेक करेंगे केक हमारा बेक हो चुका और यह काफी ठंडा भी हो चुका इसे हम ठंडा हो जाने दिये थे इसे हम 180 डिग्रे सेंटेग्रेट पर 30 मिनट बेक किये हैं यह ध्यान रखेगा केक कुछ जाधा देर बेक कर देने से वह बैट जाता है तो इसकी जो नाइव की हेल्प से अलग कर लेते हैं इस प्लेट में पलट लेंगे काफी सॉफ्ट और मॉइस्ट सा केक बनकर तयार हुए यह एक ही तो अब हम इसे डेकोरेट करना है डेकोरेट करने के लिए हम एक सुगा शिरप तयार करेंगे इसके लिए आधा कटोरी पानी में दो चम्मत चीनी डालके और इसका एक बस पिखलने तक इसे हम गर्म कर लेंगे तो यह देखें पानी में चीनी अच्छी तरह के से घुल गई है सुगा शिरप तयार हो गया है ग्यास बंद कर दिये हैं इस केक को फिर से एक बार पलट ल रहेते हैं ताकि बराबर सा इक्वल रहे सर्पेस तो हमें डेकोरेट करने में आसानी हो इसके बाद हम इसके दो इक्वल पार्ट करेंगे और यह जो दूसरा दोनों पार्ट हैं दोनों को अलग-अलग रखते हैं यह देखें कितना अच्छा सा बनकर बेखो कर तयार हुआ है तो इसे इधर साइड में कर देते हैं पिंग क्रीम को विप करेंगे दोस्तों 5-6 मिनट बाद यह देखें बिल्कुल स्टेफ हो चुका है और यह पिक्स बन रही है मतलब विप क्रीम बिल्कुल रेड़ी है तो अब हम केक को डेकुरेट करना शुरू करते हैं अब इस बेज के इस आधे पोशन पर यह जो जेलियम बनाये थे आम और चीनी के स इसा पूरा अच्छी तरीके से फेला लेते हैं इसके उपर यह पूर्शन सेकेंड वाला तो यह केक जो है इसे हम इस पर रख लेते हैं और इस सर्फेस पर जली नहीं बलकि यह जो सुगर सिरफ बनाये थे उससे थोड़ा सा चारो तरफ हैंसे सोक कर लेंगे केक को बहुत जादा नहीं करने की जुरूत है जैसे कि नॉर्माल वनिला केक वगरा में हम लोग करते हैं लेकिन इसमें बीच में हमने आम डाला है आम का पल चीनी के साथ पका कर तो उसकी वज़ा से यह काफी वैसे भी मीठा हैं तो आप अगर मीठा कम पसं करेंगे और साइट्स को इस स्क्रेपर की मदद से थोड़ा सा एक डिजाइन सा बना लेंगे और यह हम यह देखें कि कुछ आम के गोल गोल पीसेज काट के रखे हैं इसके उपर हम इसे गार्निशिंग के लिए लगा देते हैं तो लिजे दोस्तों यह हापी बर्डे का भी स्टिकर लग गया है और यह हम अपने बेटे के लिए बनाए हैं आप सब भी जल्दी से यह मैंगो केक ट्राइ करें और कैसा बना आपका हमें जरूर बताएगा तो मिलते हैं आप से नेक्स वीडियो में एक नई रेसिपी के सा तब तक के लिए टेक करें बाबाए